हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एस्पिरेंट्स में। देखिए किस प्रकार से यहाँ पे लेजर के माध्यम से डाइवर्ट किया गया है जो आकाशीय बिजली होती है। तो फिलहाल ये रिसर्च जो है वो किया गया है Säntis माउंटेन पे। ये आपका स्थित है आपके एल्प्स पर्वत पे। एल्प्स पर्वत कहाँ पे है? ये है स्विट्जरलैंड में। और यहाँ पे रिसर्चर्स की एक टीम थी जिसने इस प्रकार का कारनामा करके दिखाया है। फिलहाल देखिए बात करें लेजर बीम की, तो इस प्रकार से ये लेजर था। और देखिए किस प्रकार से ये माउंटेन जो है यहाँ पे अक्सर जो आकाशीय बिजली है वो इस प्रकार के जो ये इंफ्रास्ट्रक्चर हैं उनको क्षति पहुंचाती रहती है। तो यहीं पे इसको लगाया गया था इस प्रकार का एक लेजर बीम, जिसने क्या किया, जो आकाशीय बिजली है उसको डाइवर्ट कर दिया, यानी कि वो जो आकाशीय बिजली है इसी के अनुरूप चली गई आकाश के दूसरे हिस्से में। अगर बात करें उसको अगर नीचे ही लाना है तो नीचे भी उसको लाया जा सकता है, ये डिपेंड करता है सिचुएशन पे। अभी अगर हम बात करें तो किस प्रकार की चीज़ें यूज की जाती हैं ऐसे आकाशीय बिजली को कंट्रोल करने के लिए, तो देखिए अभी हमने देखा होगा कि रॉड लगाए जाते हैं अक्सर घरों में, बड़े-बड़े जो बिल्डिंग होते हैं वहाँ पे भी रॉड के माध्यम से उसको जो आकाशीय बिजली होती है उसको नीचे लाने का प्रयास किया जाता है, उसको धरती के अंदर भेज दिया जाता है। लेकिन अभी फ़िलहाल ये जो रिसर्च है इस पे बहुत ज़्यादा लोगों की निगाहें थी कि किस प्रकार से इसको सक्सेसफुल बनाया जाएगा। लेकिन ये जो लेजर बीम है जो कि ग्रीन कलर में था, देखिए ग्रीन कलर का जो वेवलेंथ होता है काफ़ी हाई होता है, तो इसी के माध्यम से इसको कंट्रोल करने का प्रयास किया गया। अब देखिए फ़िलहाल एक यहाँ पे टेलीकम्युनिकेशन का जो एक टावर है वो 124 मीटर हाई है। इसी के इस पे अक्सर जो आकाशीय बिजली है वो अक्सर इसको नुकसान पहुंचाती रहती है। तो रिसर्चर्स ने सोचा कि क्यों ना इसको यहीं पे लगाया जाए, और यहीं पे लगा के इसको टेस्ट किया गया। और ये जो रैपिडली फायर लेजर बीम थी इसने डाइवर्ट कर दिया उस स्ट्राइक को जो कि आने वाला था उस टावर के पास। अब फ़िलहाल दुनिया भर के Scientist जो हैं वो इससे काफ़ी खुश हैं और बोल रहे हैं कि जो लाइटिंग रॉड्स अभी फ़िलहाल यूज़ किए जाते हैं उसको आने वाले समय में रिप्लेस किया जा सकता है इस लेजर बीम के माध्यम से, क्योंकि जो वो उस प्रकार की चीज़ें होती हैं उनसे काफ़ी समस्या भी होती है। अक्सर जो हमारे बिल्डिंग्स होते हैं बड़े-बड़े शहरों में आपने ऊंची-ऊंची बिल्डिंग्स देखे होंगे, उनको काफ़ी नुकसान पहुंचाती हैं जो आकाशीय बिजली होती हैं। इस पे अगर रिसर्च की बात करें तो करीब 20 साल से इस पे रिसर्च चल रहा था। अब देखिए इसी प्रकार की चीज़ों को अक्सर क्या होता है कि आगे चलकर नोबेल प्राइज़ भी मिलता है। तो हो सकता है आने वाले कुछ वर्षों में इसको नोबेल प्राइज़ दिया जाए जब ये बुरी तरीके से सक्सेसफुल हो जाएगा। अभी फिर फ़िलहाल इस पे रिसर्च ही चल रहा है। और जो मेटल यहाँ पे देखिए कहा जा रहा है कि मेटल लाइटनिंग रॉड्स जो होते हैं वो भी क्या करते हैं, डाइवर्ट करते हैं इस प्रकार के लाइटिंग स्ट्राइक्स को।
लेकिन क्या होता है, इसके वजह से भी बड़े बड़े बिल्डिंग्स में काफ़ी नुकसान हो जाता है या फिर इसके अलावा जो साइंटिफिक रिसर्च की चीज़ें हैं, वहाँ पे कभी कभी लाइटनिंग स्ट्राइक करता है, जिससे नुकसान हो जाता है बहुत बड़ी मात्रा में। तो उन जगहों पर भी इसको यूज किया जा सकता है। लेकिन जो फ़िलहाल बताया जाता है कि रोड रॉड्स जो होते हैं, वो काफ़ी लिमिटेड होते हैं और ये बड़े एरिया को प्रोटेक्ट नहीं कर पाते हैं, जबकि ये जो लेजर बीम होगा, ये एक बड़े बड़े एरिया को भी प्रोटेक्ट कर सकता है। यानी कि अगर आप न्यूयॉर्क सिटी में एक पर, एक ही लेजर बीम यूज करें तो ये पूरे शहर को सेफ कर सकता है। जबकि आप हर बड़े बिल्डिंग में देखेंगे रॉड्स लगाए जाते हैं जो कि बड़े स्ट्राइक अगर लाइटिंग के होते हैं तो उनको डाइवर्ट करके वो ऊर्जा में कन्वर्ट कर देते हैं। कुछ क्या करते हैं कि उसको ज़मीन के अंदर भेज देते हैं। अब अगर बात करें तो जो भी फिजिस फिजिसिस्ट हैं वहाँ पे रिसर्च करने वाले, वो क्या कर रहे हैं, इस लेजर को इन्हेंस करने का प्रयास कर रहे हैं कि इस लेजर को किस प्रकार से यूज किया जा सके अन्य स्थानों पर। तो अब देखिए जो रिसर्च है वो आगे चल के पता चलेगा कि क्या कारगर रहता है। लेकिन एक कह सकते हैं कि बहुत ही अच्छा इसको एक रिसर्च माना जा रहा है अभी के समय में। बोल्ट फ्रॉम the blue इसको कहा जा रहा है और इस पर करीब 25 रिसर्चर्स की टीम थी और करीब करीब दो मिलियन डॉलर खर्च किए गए थे इस हाई पावर लेजर बीम को बनाने के लिए। लेकिन लागत बहुत ज़्यादा नहीं है, आने वाले समय में इसकी लागत को कम किया जा सकेगा। और Scientist टेलीकम्युनिकेशन टावर, वही जो टावर था वहाँ पे इसको लगाया गया था और प्रयास किया गया था कि इसको कन मतलब कि बचाया जा सके और इसमें पूरी तरीके से सक्सेसफुल भी रहें। अब अगर बात करें आगे चीज़ों की तो यहाँ पे देखिए प्रॉपर्टीज़ को बचाना और इनके अलावा ट्रैवल डाउन करना और मेटल वायर को हटाना, इन प्रकार की चीज़ें आने वाले समय में हो पाएंगी। तो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, खासकर इस एक जगह के बारे में आपको जानना बहुत ज़रूरी है कि कहाँ पे है ये Säntis जो माउंटेन्स हैं, क्योंकि ज्योग्राफी में अक्सर प्रश्न पूछ लिए जाते हैं इस प्रकार के कि Säntis माउंटेन कहाँ पे हैं, किस देश से लगते हैं। तो इनके बारे में थोड़ा आप ध्यान रखिएगा और थोड़ा सा लेजर टेक्नोलॉजी के बारे में भी आप ध्यान रखिएगा कि किस प्रकार से इसका यूज किया जा सकता है। तो आ, हो सकता है इस प्रकार के क्वेश्चन बनाए जाएं कि निम्नलिखित में से कौन-कौन से लेजर टेक्नोलॉजी से चीज़ें उनको आसान बनाया जा सकता है। तो डिफेंस में और लाइटनिंग यानी कि आकाशीय बिजली से सुरक्षा में और इसके अलावा कम्युनिकेशन में, तो इन सब चीज़ों पे ध्यान रखिएगा। तो आकाशीय बिजली को डाइवर्ट करने में भी इसका यूज किया जा सकता है लेजर बीम्स का। तो इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे आने वाले समय में, तो इसको ध्यान रखिएगा। और Säntis माउंटेन के बारे में ये भी आपको ध्यान रखना है फिलहाल। सो अभी के लिए इतना ही, thank you.